अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सबको खैर बरकत से रखे। आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज का टॉपिक है कि मियाँ बीवी का रिश्ता बहुत ही पाक और बहुत ही प्यारा सा होता है, तो चाहे वो गरीब हो या अमीर हो, कोई किसी को धोखा ना दे। तो चलिए tahsinjilani का ये इंटरेस्टिंग बयान को सुनते हैं।
लड़की थी, उसका निकाह एक प्रोफेसर के साथ हो गया था। वो एक स्कूल में प्रोफेसर था लड़का, उसके साथ हो गया था। जब वो बचपन में पढ़ा करते थे तो आपस में बोलचाल थी, और जब इनकी पढ़ाई मुकम्मल हुई तो जो लड़का प्रोफेसर था उसने रिश्ता पहुंचाया लड़की के घर। लड़की के घर वालों ने एक्सेप्ट कर लिया क्योंकि लड़का भी अच्छा कमाता था, प्रोफेसर था, फैमिली बैकग्राउंड अच्छा था, तो उसकी शादी हो गई। जब शादी हो गई तो दोनों आराम से रहने लगे। वो उधर प्रोफेसर था, वो बच्चों को पढ़ाता था, ये लड़की घर पे रहा करती थी। एक शख्स था जो कि एक कॉलेज में प्रोफेसर था, एक लड़की थी, उसकी शादी उस प्रोफेसर से हो गई। जब ये बचपन में कॉलेज के ज़माने में पढ़ा करते थे तो दोनों आपस में बातचीत किया करते थे, तो एक ही कॉलेज में थे। तो उस लड़के ने लड़की के घर वालों को रिश्ता भेजा कि हम फलां लड़की से, उस लड़की से शादी करना चाहते हैं। तो लड़की के माँ बाप ने रिश्ता एक्सेप्ट कर लिया क्योंकि ये प्रोफेसर था, फैमिली बैकग्राउंड अच्छा था। रिश्ता हुआ, शादी हो गई, दोनों आराम से रहने लगे। अच्छा, एक बात और कह दूं कि कभी भी ये मियाँ बीवी का रिश्ता होता है, ये बड़ा पाक रिश्ता होता है, बहुत अच्छा बेहतर रिश्ता होता है। तो कभी भी इस रिश्ते को ख़राब ना करें। कभी भी शोहर को चाहिए कि अपनी बीवी को धोखा ना दे और बीवी को चाहिए कि कभी भी अपने शोहर को धोखा ना दे, क्योंकि ये रिश्ता बड़ा अनमोल रिश्ता हुआ करता है। तो ये दोनों मियाँ बीवी आराम से रहते थे। तो इनकी शादी के धीरे धीरे दस साल मुकम्मल हो गए, लेकिन इनके घर कोई औलाद नहीं हुई। जब किसी के यहाँ बच्चा होता था, किसी के यहाँ बच्चे की विलादत होती थी, बच्चे की पैदाइश होती थी, तो ये जो इसकी बीवी थी, इसको खुशी तो बहुत होती थी, लेकिन एक गम भी सताता था। आंखों से अश्क भी जारी हुआ करते थे और बाहर ये छत पे जाके फिर रोया भी करती थी। अल्लाह ताला की बारगाह में दुआएं भी किया करती थी, फरियादें भी किया करती थी कि मौला मेरी भी झोली भर दे, मुझे भी औलाद अता फरमा दे। दस सालों से इसकी औलाद नहीं हुई थी। दुनिया में इंसान कितना भी कामयाब हो, कितना भी बड़ा आदमी हो, कितने भी पैसे वाला हो, लेकिन अगर उसकी औलाद नहीं है तो फिर उसकी ज़िंदगी सूनी सानी है। अगर औलाद नहीं है तो फिर ज़िंदगी में कोई खुशी नहीं है। जब इंसान की औलाद होती है तो उसके पास सारी खुशियाँ होती हैं। जब औलाद नहीं होती तो फिर इंसान को बड़ा रोना आता है, रातों में छुप छुप के भी रोया करते हैं। उनके दिल में एक दर्द छुपा हुआ होता है।
बड़ी तमन्नाएं, बड़ी मुरादें, बड़ी मन्नतें किया करते हैं। तो एक दिन क्या हुआ कि गांव में जिसमें ये रहा करते थे, पड़ोस में ही उसकी एक फ्रेंड थी, उसकी एक दोस्त थी, तो उसके यहाँ बच्चे की विलादत हुई। जब इस तक खबर आई तो ये बड़ी खुश हुई, लेकिन गमज़दा भी थी कि अल्लाह ताला हमारे घर पे औलाद कब अता फरमाएगा, हमारे घर पर ये खुशियों के फूल कब खिलेंगे, हमारी झोली कब भरेगी। तो जो प्रोफेसर साहब थे ये आके अपनी बीवी को सहारा देने लगे, ऐ मेरी शरीक हयात, आप टेंशन ना लो, अल्लाह ताला चाहेगा तो हमारे यहाँ भी औलाद हो जाएगी, अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद ना होना। तो बीवी मुस्कुराती है, कहती है नहीं, मैं अल्लाह की रहमत से नाउम्मीद नहीं हूँ, मैंने अल्लाह पर लौ लगा रखी है कि अल्लाह ताला हमारे यहाँ भी औलाद अता फरमाएगा। इन मियाँ बीवी में बड़ा प्यार था, बड़ी मोहब्बत थी। तो एक दिन क्या हुआ कि यह घर पे अकेली रहा करती थी, प्रोफेसर साहब क्या पढ़ाने चले जाते थे, ये अकेली रहती थी। तो इसकी एक फ्रेंड थी, इसकी एक दोस्त थी, तो वो इसके घर पे आई। आने के बाद इससे कहा कि चलो हम कल कहीं टहलने चलते हैं, आपके जो हस्बैंड हैं वो प्रोफेसर हैं, वो कॉलेज चले जाते हैं, वो पढ़ाने के लिए चले जाते हैं, आप भी घर पर अकेली रहती हैं, तो चलो हम कल एक जगह घूमने चलते हैं। उसने कहा ठीक है, हमारे शोहर आज आ जाएंगे, उनसे हम मालूम कर लेंगे, क्योंकि शोहर की बग़ैर इजाज़त भी निकलना जायज़ नहीं है। शोहर की बग़ैर इजाज़त भी निकलना अच्छी बात नहीं है। अच्छी बीवी वो होती है कि जहाँ भी जाए तो शोहर की इजाज़त से जाए, बग़ैर मर्ज़ी, शोहर की मर्ज़ी ना हो और बीवी चली जाए तो फिर ये गलत बात है, इससे रिश्तों में दरारें भी पड़ जाती हैं। उसने कहा आप चली जाएं आज, कल जब मेरे शोहर आ जाएंगे आज तो उनसे पूछ लेंगे, फिर कल हम लोग चलेंगे इंशाअल्लाह। तो कहा ठीक है। जब प्रोफेसर साहब रात में आए, शाम को घर पे आए, तो उसने पूछा कि हमारी फ्रेंड है वो आई हुई थी, तो उसके साथ हम एक जगह जाना चाहते हैं, अगर आप इजाज़त दें तो हम चले जाएं। तो प्रोफेसर साहब ने कहा ठीक है, आपको इजाज़त है, आप चली जाएं और जल्दी वापस आ जाएं, क्योंकि प्यार मोहब्बत ज़्यादा था इनमें। उसने इजाज़त दे दी तो इसने कहा ठीक है। दूसरा दिन जब हुआ तो उसकी फ्रेंड फिर आई, उसकी वो सहेली आई और आने के बाद चली गई एक जगह पर घूमने के लिए। तो एक शॉपिंग मॉल था, तो उस मॉल के अंदर ये लोग गए, इन्होंने कुछ चीज़ें ख़रीदी, कुछ शॉपिंग की। उसके बाद जब ये बाहर निकल रही थी दोनों, तो ये आगे थी, प्रोफेसर की जो बीवी थी ये आगे थी और वो जो इसकी फ्रेंड थी वो पीछे थी। तो जब ये रास्ता पार कर रही थी तो इसने देख नहीं पाया, तो एक गाड़ी आई और उसने इसको टक्कर मार दी, इसका एक्सीडेंट हो गया। और जब एक्सीडेंट हुआ तो बेहोश हो गई है, तो फ़ौरन इसे अस्पताल लाया गया, फ़ौरन हॉस्पिटल में इसको एडमिट किया गया, क्योंकि चोट बहुत ज़्यादा आई थी। प्रोफेसर साहब को जब मालूम चला वो भी दौड़ते हुए आए। इसे जब होश आया तो अपने आप को हॉस्पिटल के अंदर देखा तो एकदम घबरा गई। तो प्रोफेसर साहब ने इसको तसल्ली दी कि आप बीबी घबराएं मत, आपका एक्सीडेंट हो गया था, अब आप बिल्कुल सही हैं। लेकिन डॉक्टर ने इतनी देर में आके प्रोफेसर साहब से एक ऐसी बात कही कि उनके पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक गई।
डॉक्टर साहब ने कहा, प्रोफेसर साहब आपकी बीवी के दोनों पैर काटे जाएंगे, आपकी बीवी चल नहीं सकती। जब प्रोफेसर साहब ने ये सुना तो आंखों से आंसू निकलने लगे। प्रोफेसर साहब ने कहा, ठीक है डॉक्टर साहब, अगर यही अल्लाह को मंजूर है तो ठीक है, आप पैर फिर काट दीजिए, बस हमारी वाइफ को बचा लीजिए, हमारी बीवी को बचा लीजिए। डॉक्टर ने कहा ठीक है, पूरी कोशिशें जारी हैं, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो आपकी बीवी बच जाएगी। जल्दी से उसका ऑपरेशन किया गया, उसके दोनों पैरों को काटा गया। जब वो फिर से होश में आई तो जब उसने अपने पैरों की तरफ निगाह दौड़ाई तब तो उस पर ऐसा लगता था कि क़यामत सी आ गई है। चीख मार के रोने लगी और कहने लगी, मेरे साथ ये क्या हो गया है, अभी तक तो हम सही थे, बिल्कुल कोई हमें कमी नहीं थी, कोई बीमारी नहीं थी, लेकिन एकदम क्या हो गया। प्रोफेसर साहब ने कहा कि आप ऐसा क्यों कहती हो, अल्लाह ताला को जो मंजूर होता है वो होता है, और जो हमारे हक़ में होता है वो हमें हमारे साथ होके रहता है। अब अपने आप को मत कोसिए, ये सब अल्लाह की मर्ज़ी है, आपके साथ ऐसा हुआ, एक्सीडेंट हुआ, आपकी फ्रेंड आपको ले गई, अब इसमें कोई किसी की गलती नहीं निकाल सकता है। बहरहाल वो दोनों घर पे आ गए, वो दोनों फिर से अपनी ज़िंदगी गुजारने लगे, लेकिन अब वो उदास रहने लगी। प्रोफेसर तो पढ़ाने के लिए चला जाता था, या बीवी उदास रहती थी। प्रोफेसर जब लौट के आता था तो कहा, बीबी तुम उदास क्यों रहती हो? कहा, पता नहीं है, पहले जैसा कुछ अच्छा नहीं लगता है, अब ये जो पैर कट गए हैं ना, अब बड़ा तकलीफ़ होती है, अजीब लगता है कि हमारी कोई औलाद भी नहीं है और हमारे साथ ये हादसा भी हो गया है। अब क्या हुआ कि कुछ दिन गुजर गए तो प्रोफेसर साहब अपनी बीवी से बहुत कम बात करते थे और बहुत कम इसको टाइम देते थे और ज़्यादा वक्त कॉलेज में ही रहते थे। तो एक दिन बीवी कहने लगी कि आप ज़्यादा वक्त कॉलेज में रहते हो, घर पे आते हो तो मुझसे बात नहीं करते हो, पहले जैसा कुछ भी माहौल नहीं है, पहले आप बात भी करते थे, बैठते भी थे, शायद कि हमारे पैर कट गए ना, हम पर यह मुसीबत आ गई तो आप हमसे भी, आप भी बात नहीं करते हो, हमें बड़ा अजीब लगता है। तो प्रोफेसर साहब ने कहा, कैसी बातें करती हो, आपका भी दिमाग ठीक नहीं है, आप आराम करो, रिलैक्स करो, जब आपका दिमाग ठीक हो जाए तो हमें बुला लेना। अब अजीब अजीब बातें करने लगा प्रोफेसर। इधर बीवी बिल्कुल उदास रहने लगी, सूख गई, बिल्कुल दुबली हो गई। उसको टेंशन हो गई थी कि पहले तो ये बहुत अच्छे से बातें करता था, लेकिन अब जब हमारे पैर कट गए, हम पर मुसीबत आ गई, तो ये बात भी नहीं करता, क्या यही प्यार होता है? आखिरकार वो कुछ समझ नहीं पाई थी। एक दिन उसकी वही फ्रेंड उसके पास आई, आने के बाद कहने लगी, कहने लगी बहन तुम्हें मालूम नहीं है कि प्रोफेसर साहब के बारे में? उसने कहा क्या बात है और क्या मालूम नहीं, क्या बातें कर रही हो आप? कहा प्रोफेसर साहब कॉलेज में जाते हैं और क्या वहाँ पर माहौल है, आपको कुछ पता नहीं, कुछ खबर नहीं। उसने कहा मुझे तो कोई खबर नहीं, बताओ क्या बात है। कहा सुनो, प्रोफेसर साहब जब कॉलेज में जाते हैं ना तो इनकी एक स्टूडेंट है, ये उससे मोहब्बत करते हैं, उससे प्यार करते हैं, इसी वजह से ये आप पर ज़्यादा तवज्जो नहीं देते हैं।
आपसे बात भी बड़ा अजीब तरीके से करते हैं, गुस्से में आके आपसे बात करते हैं, आपको ज़्यादा टाइम नहीं देते, अक्सर कॉलेज में ज़्यादा रहते हैं। तो ये इनका एक चक्कर चल रहा है। तो बीवी ने जब ये सुना तो बड़ा तकलीफ़ हुई, क्योंकि जब दो मियाँ बीवी आपस में ज़्यादा मोहब्बत करते हैं और फिर शौहर के बारे में अगर कोई गलत ख़बर मिल जाए बीवी को तो उसको बड़ा तकलीफ़ होती है, और अगर बीवी के बारे में शौहर को कोई ख़बर मिल जाए तो उसको भी बड़ा तकलीफ़ होती है। तो ये मैंने कहा था ना कि ये जो रिश्ता होता है ना, बड़ा पाक रिश्ता, बड़ा अनमोल रिश्ता होता है, तो इस रिश्ते को दोनों में से कोई भी ख़राब ना करें, वरना फिर अल्लाह ताला की लानत उन पर बरसती है और वो घर तबाह हो जाते हैं। फिर उनमें आपस में लड़ाइयाँ ही रहती हैं। तो शाम को जब प्रोफेसर साहब आए तो बीवी ने उनसे पूछा कि आजकल आप बड़ा टाइम स्कूल में ज़्यादा देते हो, कॉलेज में ज़्यादा टाइम आप देते हो और घर पे बहुत कम। उसने कहा बीबी आप ज़्यादा दिमाग मत लगाओ, हमें ज़्यादा काम रहता है कॉलेज में, इसलिए हम ज़्यादा देर तक रहते हैं। आप ज़्यादा दिमाग मत लगाओ, आप घर पे रहो, आपसे कोई काम भी नहीं करवा रहे हम, आप आराम से बैठो, बस बैठ के खाओ, आपको ज़्यादा हमसे बोलने की और ज़्यादा सवाल जवाब करने की ज़रूरत नहीं है। अब पहले तो ऐसे कभी बोलता नहीं था वो। उसने अपनी फ्रेंड से कहा कि मुझे उस लड़की से मिलवा दो। उसने कहा नहीं, मैं ये नहीं कर सकती। कहा तुम्हें अल्लाह का वास्ता एक बार मिलवा दो, मेरी ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी, मेरी ज़िंदगी और मौत का सवाल है, तुम समझो मेरी बात को। उसने कहा ठीक है, हम आपको मिलवा रहे हैं, लेकिन प्रोफेसर को ये पता नहीं चलना चाहिए कि मैंने आपको मिलवाया। उससे कहा ठीक है। तो उसकी फ्रेंड ने उस लड़की को बोला कि प्रोफेसर की बीवी आपसे मुलाकात करना चाहती हैं। तो उसने साफ मना कर दिया कि नहीं, मैं नहीं मुलाकात कर सकती। अच्छा, वो लड़की बिल्कुल सही थी, प्रोफेसर जो था वही उसको चाहता था, परेशान भी किया करता था, लेकिन वो लड़की उसको बिल्कुल नहीं चाहती थी। वो लड़की सिर्फ पढ़ाई करती थी और उसके अलावा कुछ भी नहीं। तो उसने बहुत ज़्यादा मनाया तो उसने कहा ठीक है, हम मिलने के लिए तैयार हैं। तो उससे जब मुलाकात हुई तो उस लड़की ने सारी हकीकत बता दी कि प्रोफेसर साहब से हम बिल्कुल कोई प्यार नहीं करते, कोई मोहब्बत नहीं करते, हमारा कोई लफड़ा नहीं है, बस प्रोफेसर साहब ही हमको परेशान करते रहते हैं और कहते हैं कि हम तुमसे प्यार करते हैं। तो प्रोफेसर साहब का ये मैटर है, हमारा कोई मैटर नहीं है। तो बीवी ने कहा ठीक है, तुम हमारी हेल्प करो। प्रोफेसर की बीबी ने कहा ठीक है, तुम हमारी हेल्प करो, हमारी ज़िंदगी वरना बर्बाद हो जाएगी और हम भी मर जाएंगे और हम फांसी लगा लेंगे अगर यही चलता रहा माहौल, क्योंकि हमें भी अपने शौहर से बड़ी प्यार है, बड़ी मोहब्बत है, हम अपने शौहर को ऐसा नहीं छोड़ सकते। उसने कहा ठीक है, बताओ क्या करना है। कहा बस बात यह है कि तुम हमारे घर पे आओ और सारी डिस्कस, सारी बातें हम अपने शौहर के सामने करेंगे। तो पहले तो वो राज़ी नहीं हुई, लेकिन ये ज़िंदगी और मौत का सवाल था, तो कहा ठीक है, हम राज़ी हैं। तो वो लड़की आई, आने के बाद उसकी प्रोफेसर की बीवी की फ्रेंड भी आई और वो लड़की भी आई। घर पे ये लोग तीनों लोग बैठे हुए थे। इतनी देर में प्रोफेसर भी आ गए। प्रोफेसर ने जब उस लड़की को देखा तो बड़े हैरान हुए कि ये लड़की हमारे घर में कैसे और हमारी बीवी के साथ बैठी हुई है। तो इधर उधर की बातें चलती नहीं। बीवी ने कहा भाई आप बताओ, आप आप बता रहे थे कॉलेज में ज़्यादा आपको काम रहता है, आप घर पे। तो उसने कहा तुम हम पर शक कर रही हो? उसने कहा मैं शक नहीं कर रही हूँ, ये बात हकीकत है।
आप इस लड़की को परेशान करते हैं। तो वो प्रोफेसर कहने लगा कि ऐसा नहीं है, बल्कि ये लड़की हमको परेशान करती है, ये हम पर दबाव डालती है कि हमसे शादी करो ऐसा वैसा। तो लड़की बोली नहीं, हम तो कुछ भी नहीं कहते, ये प्रोफेसर ही हमसे कहता है कि हमसे शादी करो, हम तुमसे प्यार करते हैं, हम इससे प्यार नहीं करते, ना ही शादी करना चाहते हैं। तो ये उनका जब ये ज़्यादा देर तक लड़ाई झगड़ा रहा तो बाद में क्या हुआ कि वो लड़की अपने घर चली गई। प्रोफेसर ने कहा तुम सब लोग मिलकर हमारे साथ खेल खेल रहे हो और ये लड़की ये हमसे कहती है शादी के लिए, हालांकि प्रोफेसर ही गलत था। तो वो लड़की अपने घर चली गई और प्रोफेसर की बीवी की जो फ्रेंड थी वो भी चली गई। अब एक दिन क्या हुआ कि ये जो प्रोफेसर की बीवी थी इसने फिर अपनी फ्रेंड को कॉल की, बुलाया। बुलाने के बाद इसने कहा उस लड़की को भी बुला। वो लड़की भी आई। इन्होंने आपस में एक डिस्कस की कि ऐसा करो कि तुम एक ढोंग, एक बहाना बनाओगी हमारे लिए। उसने कहा ठीक है, हम जो आप कहेंगी हम वो करने के लिए तैयार हैं। कहा ठीक है। अब क्या हुआ कि प्रोफेसर जैसे ही कॉलेज में गया पढ़ाने के लिए तो वो लड़की आके इसके ऑफिस में और कहने लगी कि आप हमें बहुत टॉर्चर करते हैं, आप हमें बहुत परेशान करते हैं, लिहाजा अब हम जीना नहीं चाहते, हम जा रहे हैं और ख़ुदकुशी करने जा रहे हैं और हम मर जाएंगे और सारा का सारा बवाल मेरी ख़ुदकुशी के गुनाहगार आप होंगे, मेरी हत्या के गुनाहगार आप होंगे और मैं जा रही हूँ। इतना कह के वो भाग गई वहाँ से। वो जैसे ही गई तो अब प्रोफेसर को ख़बर मिली, किसी ने इसको आके ख़बर दी कि उस लड़की ने ख़ुदकुशी कर ली है, उसने आत्महत्या कर ली। अब इसने जब सुना तो बिल्कुल इसका दिल दहल गया और आके घर पर उदास उदास लेट गया। बीवी ने कहा क्या हुआ? कहा कुछ नहीं, वो लड़की हमें ही परेशान करती थी और आज ऐसा हुआ कि वो हमारे ऑफिस में आके कहने लगी हम अपनी आत्महत्या कर लेंगे, अपनी जान दे देंगे और ऐसा है वैसा है, वो मुझसे शादी करो, ऐसा वैसा करके उसने अपनी जान दे दी और आत्महत्या कर ली है। अब उसकी जो जान गई है, उसकी आत्महत्या जो हुई है, उसकी जान के ज़िम्मेदार हम हैं, उसकी जान के गुनाहगार हम हैं। अब इसके शोहर को पूरा मुकम्मल पता हो चुका था कि वो लड़की मर चुकी है। हालांकि इनकी एक साजिश थी, इसकी बीवी बड़ा ज़हीन थी, इसने एक साजिश की थी, एक मनगढ़ंत कहानी बनाई थी, इसने एक ये बहाना रचा था कि इसको पता चल जाए कि इस लड़की की डेथ हो गई है, इसने आत्महत्या कर ली है। हालांकि प्रोफेसर को ये मालूम भी चल गया था कि उसने आत्महत्या कर ली। तो कुछ दिनों तक ये प्रोफेसर डिप्रेशन में रहा, उसके बाद ठीक हो गया और कुछ दिनों के बाद उस लड़की की भी शादी हो गई। तो फिर इसको आखिर तक खबर नहीं हुई कि उस लड़की की शादी हो गई या वो मर गई। इसको आखिर तक यही पता चला था कि वो आत्महत्या उसने कर ली है और हमारी वजह से उसकी जान गई है। तो जब भी इसे याद आता तो बड़ी तकलीफ़ हुआ करती थी। कहने का मतलब यही है कि मियाँ बीवी का रिश्ता ना बड़ा पाक रिश्ता है, तो इस रिश्ते के दरमियान किसी को हायल ना होने दें, किसी को आने ना दें और अपने रिश्ते को कायम रखें, अपने रिश्ते में ख़राबी पैदा ना होने दें। अगर दोनों की तरफ से कोई ना कोई छोटी मोटी गलती हो जाए करे तो दोनों आपस में सुलझा।
तो नाजरीन, shohar ne aurat ko dhokha diya, तो tahsinjilani का ये बयान आपको कैसा लगा? इंशाअल्लाह ज़रूर अच्छा लगा होगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक प्यारा सा लाइक ज़रूर दीजिएगा और चैनल पे अगर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में जो बेल आइकन है उसको भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। इंशाअल्लाह मिलते हैं अगले वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।